हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel super tech Ganesh में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोटो के साथ वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोटो के साथ वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखते रहिए। इस वीडियो में आपको full process step by step बताई जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस वीडियो में आप फोटो वाला वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों फोटो वाला वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले डिजी लॉकर एप्लीकेशन को अपने गूगल प्ले स्टोर में जाकर इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप अपने मोबाइल से गूगल प्ले स्टोर में डिजी लॉकर सर्च करेंगे तो आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा। जैसे कि मेरा पहले से इंस्टॉल किया हुआ है तो मेरा ओपन का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो आपको इंस्टॉल करने का ऑप्शन मिलेगा। इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपका ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। तो दोस्तों एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद इसे आपको ओपन करना है। चलिए मैं ओपन कर देता हूँ। जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, एप्लीकेशन का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार दिखेगा, यहाँ देख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को अपने फोटो के साथ डाउनलोड करने के लिए इस एप्लीकेशन पे आपको लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आप पहले से आपका आईडी बना हुआ है डिजी लॉकर का तो आप यहाँ से साइन इन कर सकते हैं। अगर आपका आईडी नहीं बना हुआ है तो आप साइन अप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना आईडी क्रिएट कर लेंगे। आईडी क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले अपना फुल नेम इंटर करना है, जो आपके आधार कार्ड में नाम है वही नाम आपको इंटर करना है। आपको डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। इसके बाद आपको अपना जेंडर को सिलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर इंटर करेंगे और एक सिक्स डिजिट अपने मन के मुताबिक आप एक पिन रखेंगे जो कि लॉगिन करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी। आपको ईमेल आईडी इंटर करना है, आधार नंबर इंटर करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट होते ही आपका सक्सेसफुली आई डिजी लॉकर का आईडी बन जाएगा और आपका रजिस्टर्ड हो जाएंगे। तो मेरा पहले से आईडी बना हुआ है तो चलिए मैं साइन इन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे साइन इन करने के लिए आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, एक मोबाइल नंबर आधार के थ्रू आप साइन इन कर सकते हैं या फिर आप यूज़र नेम डाल के साइन इन कर सकते हैं। तो अगर आप यूज़र नेम के थ्रू साइन इन करेंगे तो यूज़र नेम पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आप अपने यूज़र नेम को एंटर करेंगे और सिक्स डिजिट जो सिक्योरिटी पिन आप रखे हुए हैं उसको एंटर करेंगे और साइन इन पे क्लिक करेंगे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी आने के बाद आपको ओटीपी डालना होगा और फिर से सबमिट करना होगा। सबमिट करते ही आप इस एप्लीकेशन पे लॉगिन हो जाएंगे। तो चलिए मैं मोबाइल आधार नंबर के थ्रू इस पर लॉगिन करूँगा। चलिए मैं मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर को एंटर कर दिया है, साथ ही पिन को भी एंटर कर दिया है। अब मैं साइन इन पे क्लिक कर देता हूँ। तो देख सकते हैं साइन इन पे क्लिक करते ही मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर दिया गया है। अब मैं ओटीपी मेरे मोबाइल पे आ चुका है, मैं ओटीपी को डाल देता हूँ।
तो दोस्तों मोबाइल पे आए हुए ओटीपी को डालने के बाद अब आपको सबमिट का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है और आप सक्सेसफुली एप्लीकेशन पे लॉगिन हो जाएंगे। Welcome लिख के आपका नाम शो होगा। तो चलिए अब यहाँ पे हम देखते हैं कि आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को फ़ोटो के साथ कैसे डाउनलोड करना है।
तो दोस्तों यहाँ पे आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए नीचे आपको ब्राउज़र का ऑप्शन दिख रहा है, नीचे देख पा रहे हैं नीचे तीन ऑप्शन है, होम, इशू, डॉक्यूमेंट और एक ब्राउज़र का। इस पर आपको क्लिक करना है।
सर्चिंग का जो लोगो दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको दिखेगा। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे एक नया ऑप्शन आ जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ डिपार्टमेंट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप आपका नेम शो होगा, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका जेंडर। अब यहाँ से आपसे मांगा जाएगा बेनिफिशरी आईडी इंटर करने के लिए बोला जाएगा। तो चलिए मैं अब आपको बता देता हूँ कि ये बेनिफिशरी आईडी आपको कहाँ से मिलेगा। तो दोस्तों बेनिफिशरी फिर से CoWIN dot G O V dot in इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है। इस पे आने के बाद आपको यहाँ रजिस्टर और साइन इन का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको वो मोबाइल नंबर इंटर करना है जो मोबाइल नंबर आप वैक्सीन लेते वक्त दिए थे, यानी जो मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड है यहाँ एंटर करेंगे। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ गेट ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। देख सकते हैं मेरा ओटीपी आ चुका है। ओटीपी को एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपका पूरा डिटेल इस प्रकार आ जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं आपका नाम रहेगा, आपका सेकेंड डोज कंप्लीट हो चुका है। तो इस प्रकार दोस्तों आपका यहाँ पे नेम रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो रेफरेंस आईडी आपको दिख रहा है दोस्तों, इसे आपको कॉपी करना है। इस रेफरेंस आईडी को कॉपी कर लेंगे। तो जो रेफरेंस आईडी मैंने आपको दिखाया उसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ आपको पेस्ट कर देना है या फिर आपको इंटर कर देना है नोट करने के बाद। वही रेफरेंस आईडी आपको यहाँ इंटर करना है। इंटर करने के बाद आपको गेट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको अब क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। तो देख सकते हैं कुछ सेकंड के अंदर आपका document covid nineteen vaccination certificate आपका डाउनलोड हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके फ़ोटो के साथ आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट देखने को मिलेगा। कोविन पास के रूप में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आपका नेम रहेगा, आपका एज रहेगा और आप जो वैक्सीनेशन का डोज कंप्लीट कर चुके हैं, जैसे एक सेकेंड डोज कंप्लीटेड है मेरा, तो देख सकते हैं सेकेंड डोज लिख के आ रहा है, किस तारीख को मैंने वैक्सीनेशन को कंप्लीट किए हैं उसका डेट दिख रहा है, बैच नंबर दिख रहा है और कौन सा वैक्सीन मैंने लगवाई है वो भी यहाँ पे दिख रहा है। साथ ही लिख रहा है फुली वैक्सीनेटेड, यानी मेरा सेकंड डोज कंप्लीट हो चुका है। इस प्रकार दोस्तों आप अपने फोटो के साथ वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। इसको आप स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं, कहीं भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप बड़े साइज में पूरे सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको कोविन वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट आपका डाउनलोड हो चुका है। यहाँ आपको जो राइट साइड पे थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको व्यू पीडीएफ का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। व्यू पीडीएफ पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपका पूरा साइज वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट आपका इस प्रकार आपको दिखेगा। डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है ब्लू कलर का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों इस प्रकार आप अपने वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को फोटो के साथ डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप डिटेल में बता दी है कि कैसे आपको अपने वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को फोटो के साथ डाउनलोड करना है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, आगे वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और हमारे इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके मन में कोई भी सवाल है वीडियो के नीचे कॉमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई जानकारी के साथ। Thank you, जय।